आपके सांब प्यम्टणी स्वर्तम हल्दुवानी आपको बतादू इस वक्त वाद करते हैं और आपको दिखाते हैं इस वक्त हमारे साथ प्राचीन राम लीला में तमा मतवान कर दार निवारे तो छली उन से बात करते हैं नुश्काराम का नाम है मेराम पुनार पांट है आप कौन सा करदार हैं यहाराम का यह मेरा पहले साल है किस तरह किस तरह की किस तरह का नूहा रहता है यहां पर मन्चिल करकी का भी अच्छा नूभव रहता है। वह चीज सीखने को मिलती है वह चांदने को मिलती है। आप इसे कही न कही न जोड़ि रहते हैं, तो इस्से कही न कही हमारे शौभार में और यह कही न गई अधिर। जैसे आपने रामजी का निभाय है, कौन सी ऐक ऐसी क्वालेटी है जो आपको लगता है कि आपको भी अपने चीज़ में उतार की? जो उनकी सबसे प्रत्रम को लेगी है यो बहुत ही चरित्रवान देखा है आपका नाम इस आप कौन से करता हूं कितने सालों से आप इस रामलीला में में मेंचन करते हैं जी लेक्ष्णन में होना है पैदाबर्शे इससे पहले हैं भरत और शेत्यकन भी तो किस तरह का नुभ अच्छा रहता है सब को इस नाम जोड़ना चाहिए और पाटेनर आपने जैसे लक्षफन का करदार ने बाया है तो कौन से इसकी क्वालिटी है जो आपको लगता है कि लक्षफन की से सीख नहीं चाहिए दर्शकों को या लोगों को अपने जीवल में आप पिसाथ करते है अपने तके प्रती था का नाम संदीव सजवान आप कौन से किर्दार किते साल में करते थी तो जैसे कि सबसे प्राचीन ब्राम लीला यहां पर हल्दवानी यह तो यहां पर मंचन करके कैसा लगता है और से लोग यहां देखना है पहले हम यहीं रहते थे यहां से जुड़े हुए हैं अच्छा लगता है आप जैसे कि आप हनुमान की का गिरदार निभार है तो कौन सी कैसी क्वालेंटी है जो आपको लगता है दर्शकों को अपने जिवन हनुमान जी से सीखना चाहिए जो आपनी भक्त से वस्सल है राम कि यह जे समझता हो कि सब से परानी भाद के बहुत लंबे समय से से मैंने तो सुना पहले बुर्थ श्रा ऑलग स्पाइका मैं से और सभी को कमिला को बहुत बहुत अपनी तरब से बाईlor वाए उनको भी मेर可以 अब्वी मेरी सूब आप म सीजरसपूर ना से यहां वाए मिए आप दोड़ा जमेदारी बड़ी होने के कारण थोड़ा सा मेरा समय नहीं हो पाता है लेकिन आज मैंने कल बिनी जी ने और मुन्ना भाई ने आया हूं आगे भी इन कारिक्रम में सरीक्ता करेंगे हम सबका भी जुम्यधारी है कि ऐसे धर्मिक कारिक्रम को आना ही चाहिए जैसे आपने बता है अब 10-12 सालों से यहां आते रहे हैं तो इतने सालों के दर्मियान आपने क्या-क्या बदलाव देगे क्या बहतर हुए नहीं बहुत बहतर है पहले मैं पिछले बार दो वर्स पुग्रु आया था तो यह जो प्यासी की गद्दी है यह उस तरफ सामने मेरे दाई तरफ वाले मंचपड़ थी इस बार मां आया है मुझे बहुत अद्भूत लगा कि दो वर्स में आपने बहुत कुछ चेंज किया इस तरफ की भी रामझेरा होती है दिन की रामझेरा का इस्तान अलग है उनके पातर अलग है ये बहुत बड़ा अर्जमेंट है और इतना बड़ा परबंदन करना वास्तों में यहां के जो कमिड़ी के लोग है प्रशासन के लोग है, उनकी लिए उनको मां बजाई देते ह प्लेटफॉम्स आगे तो ऐसे में यूवापीडी को संस्कृति से जोड़े रखने के लिए इस तरह के कारिक्रम का आयोजन कितना जरू हो बेलकुल और आप देख रहोंगे जिस परकार का धार्मिक कारिक्रम पड़े हैं पिछले एक दसक से या दो दसक से इससे बीच का एक काल खंट आया था जब लोग रामनिलाओं की तरह धार्मिक कारिक्रम की तरफ नहीं आते थे आज बहुत तत्त मात्रा पर ब्यास कताएं हैं बड़े अपनी रामनिला के आयोजन है आप राम मंदिर की जो जब तैयारी थी जब आमने अक्सत कुशन के कारिक्रम किये थे इन दर्मी के अपने परिवार के कारिक्रम के बाद इन धार्मी कराइब करों मां भी सबसे ज्यादा अपरस्तिति बहन उती है इसलिए मैं मात्र में अपनी जो मात्र समगण है मात्र आपनी शक्तियां उनको मैं बहुत धन्यबात देता हूं कर दो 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 कर। कर दो लुश्वान दो प्रदर्शन होता है आज जो है विपीशन सरणागती और राम सेतु और इसके अलाबा स्री रामिश्रम इस्थापना यहां पर राम लीला का यह जो पूरे उत्तराखंड में जो पूरे लगता है सबसे प्राचीन राम लीला यहीं होते हैं 146 वर्सों का इतिहास बताया जाता है तो मैं भी जुड़ा हूं लेकिन हमारे ब्याश्जी और पुराने लोग यहां पर राम लीला संचालन से जुड़े वे वो लोग कहते हैं कि लगवा 146 वर्सों से यह राम लीला दिन की यहां पर हो रही है आप बीते कितने सालों से इस पिछले 6 सालों से जो हूँ यहां पर राम लीला संचालन समय की सदस हूँ और हमारी 31 लोगों की टीम है हम सब लोग मिलकर यहां पर अलग-अलग सब काम बाटे जाते हैं सब अपर अपना काम करते हैं आधरणी है जो है हमारे रिसीवर है वही संदक्षक है उनके संदक्ष एक प्रसंग करते हैं जो पाट खेलते हैं वो अपने जितने भी संबाद होते हैं और यह वाली जो पर्टिसिपेंट्स होते हैं वह अपनी एक्टिंग मोनो एक्टिंग करते हैं नमस्कार सर आपका नाम अच्छा जिसकार से यहां भव्य राम लीला का आवजिन की अजारह से वहले तो किस तरह का उत्सा लोगों में देखने को बहुत सुंदर यह बहुत प्राचीन जैसे कि आपने वताया कि सबसे प्राचीन राम लीला समगत है हल्दवानी नासपास के शेत्रों के मना वाल करें वहां नीच तरीक से उतना प olhar की तरीक फिक नहीं कर देख रहा है आप लोगों के माध्यम से हम लोग घर बेढ़े कहीं बेढ़ें और देख कारेकं रामला की पूरे संचनान देख रहे हैं करके सालों की बात करें बीते सालों में अब किता अंतर है दर्शकों को साथ है अब करा कि आपना कोस्टन करा कि तर्सकों मौश साह कम हो गया अब तो आदमी आज़कर मोबाइल में देख ले रहा है फुद ही देख ले राइन इस तरह के प्रोग्राम कितने जरूरी है सांस्क्रितिकों कर क्योंकि हम कहीं ना कहीं नई इस और भूलते चले और यह जैसे जागण है जैसे रामनिला है बच्चों इस चिछे ग्यान होना चाहिए कि आज की डेट में हम में कैसे क्या हुआ किस यूप में कैसे हुआ क्या हुआ यह सब चीजे बाच्चात सहली के लिए बढ़ते चला है रहा हमारे बच्चे और हम लोग इस और ध्यानी दे रहे हैं आज हमारा भीड़का देखे नहीं एक समयदा हम बच् रहे हैं कि नमस्कार सब्सक्राइब आपके नाम है विली तगरगार जिस पकार सम्देख पा रहे हैं अपर भवी राम लीला कायजन किया जा रहे है तो सबसे प्राचीन राम लीला होने के लब और क्या विशिष्टा है कि लोग यहां आगर राम लुगा देखे लिए 147 सा आप लोग आश्मा पर होतो हो जाएगा यहां पर एक घनवान जी की मूर्थी बनी है तो उसमें लोगों की आपार सद्धा है राम लिला मंचन में जो लोग पार जिलते हैं बुक्त सब्सक्राइब को स्री लगती है तो वेकर होपना साथवी जिवन जीता है चपता को राम अब लोग चाहते हैं कि जीवन यहां पर यह हो जाए तूर दोर से लोग यहां पर देखने के लिए आते हैं और सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि मदब किसी को प्लाने के आफ़ता नहीं होती है बच्चे आप देख सकते हैं आए हुए हैं बैटे हुए हैं देख रहे हैं अच्छे घरों को लोग आते हैं और यहां पे एक मारा मेले का सुदू प्रेटा है यह तो आप पिसी से सालों से यहां पर जुड़े हुए रहा हूं प्रभू का असरवाद है कि मुझे इस आपका नाम सिल्पी गुपता कर सोधन वैस समाच से हुए हैं कहां से आप आई हैं खालदवानी रामपूर रोड जिस प्रकार हम देख पा रहे हैं सबसे प्राची नाम नील है तो कितने मेरी शादि हो गए कि आइसे पहला यह से पहले नहीने कि माने यहाइता है कि सबसे प्राची मरहें आप One आपका नाम कहां से आई है कितने सालों से यहां रही है हम बच्पन थे रही है घआधियों जाते हैं गया है जैसा ही आई है फौर्णी किसे प्राचीन रामलीला है तो कैसे लगता है यहां आकर किस तरह गें यहां पर आकर हमें बहुत अच्छा लगता है और बहुत कुछ सीखने को मिलता है बश्पन से नहीं रामला देखी है और अपने बच्छों को भी तिकाल देब बताते हैं कि अब अभी आला को हो रहा है जैसे कि यहां के पांचे यहां कि अच्छे हैं चलिए ठीक है माँ आपका नाम आप कितने साल आते हैं यहां कि रामलीला है तो कैसे अनुबर रहता है यहां कि रामला बहुत अच्छा लगता यहां पे तब नेने लोग मिलते हैं लोगों को इखटा करना तो देखना बहुत अच्छा नहीं आपने बताएं आप यहां आ रही हैं तो दर्शकों को कैसा सब्सक्राइब काफी इंप्रूब्मेंट किया गया है और लोग काफी अच्छे थे में देख रही हूं कि इन्वाल भी जादा अच्छी तरह से हो रहा है तो देखा आपने हमारी इस हाथ रिपोर्ट में आपने राम लीला के सच्छा लगा है उन लोगों से बात कि इस राम लीला में तमाम भगवानों के बात कि और जाने किस तरह गौट का रहा है यहां पर आपको बता तो इसके तमाम कवरेज आपने देजेन न्यूस पर मैं गड़ेश अपी सही होगी फूजा के साथ जीजेन न्यूस अलबवानी